प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने इसलिए बुलाई है क्योंकि हमारे स्कूल में सीबीएसई क्लस्टर है खो खो का 16 under 19 boys and girls north zone का, जिसमें हिमाचल के सीबीएसई के सारे स्कूल्स हैं और हरियाणा के छः डिस्ट्रिक्ट हैं, जिसमें पंचकुला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, अम्बाला, कैथल, फतेहाबाद और सिरसा है, जिसमें हमारे पास ट्वेंटी टू टीम्स की एंट्री हो चुकी है बॉयज़ एंड गर्ल्स और ये थ्री दिन का चलेगा जी 25 से 27 तक। जी, हिमाचल स्टेट कंप्लीट है और हरियाणा की छः डिस्ट्रिक्ट हैं।
बच्चों के लिए क्या क्या सुविधाएँ यहाँ रखी गई हैं?
बच्चों के लिए रहने खाने का सारी सुविधाएँ यहीं पे हैं सर। ग्राउंड फैसिलिटी है, मेडिकल फैसिलिटी है और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से एसएचओ से हमने अपनी एप्लीकेशन दे दिया और उन्होंने भी अपनी टीम अपॉइंट कर ली है।
कल कितने बजे गेम शुरू होंगे?
कल पाँच बजे की रजिस्ट्रेशन है सर। कल टीम्स की एंट्री है और प्रोग्राम जो क्लस्टर गेम्स हैं वो परसों से स्टार्ट होगी।
कौन कौन अधिकारी हैं?
यहाँ पे चीफ गेस्ट के लिए हमने डीओ को बुलाया जी और बीओ सर हैं हमारे हमारे चेयरमैन जी हैं और सरपंच जी हैं। सीबीएसई क्लस्टर है सर, अभी सीबीएसई क्लस्टर क्लस्टर के बाद सर जोनल में जाते हैं जी, नेशनल में जाते हैं उसके बाद फिर।
हाँ जी। तो क्लस्टर के बाद कहाँ जाते हैं फिर बच्चे? जोनल में। जोनल के बाद नेशनल में।
हाँ जी सर।
तो यहाँ सिर्फ खो खो का होगा मैडम?
यहाँ सिर्फ खो खो का है, अंडर 19 क्लस्टर 16 है, boys and girls Himachal and Haryana की छः डिस्ट्रिक्ट्स का।
तो पहले पहले भी कभी हुआ है या पहली बार?
तो तीन दिन का।
पहले भी दो साल पहले भी यही सेम कंपटीशन हुआ है, सेम क्लस्टर, तो उस टाइम हमारी सर्विसेज भी बहुत अच्छी थी, ऑल टीम्स वर सेटिस्फाई। सो दोबारा हमें ये अपॉर्चुनिटी मिली है कि हम इसको होस्ट करें।
तो बच्चों को क्या संदेश देना चाहेंगे जो भी यहाँ पार्टिसिपेट करेंगे?
बच्चों बच्चों को यही संदेश देना चाहते हैं कि जो भी बच्चे खेल में भाग ले रहे हैं वो बच्चे तन मन धन से अपने खेल की कंपटीशन की भावना से खेलें। ये नहीं है कि हमने चीटिंग करनी है, ये ये नहीं है कि हमने नशे की ओर जाना है। हमारा मेन मोटिव ये है, जैसे यहाँ पे ब्लॉक लेवल की भी गेम्स हुई हैं, नेशनल की भी, हमारी स्टेट लेवल पे भी अभी फतेहाबाद स्टेट को हमारी जिम्नास्टिक की टीम ने अम्बाला में रिप्रेजेंट किया है। तो ऐसे ही मैं चाहती हूँ कि हर बच्चा गेम की ओर ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़े, ताकि वो गलत और शराब नशे की ओर ना बढ़े।